Hello friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, यदि आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं और दो हज़ार इक्कीस में एग्ज़ाम देने वाले हैं तो ये आपके लिए वीडियो है, क्योंकि यह क्लास टेंथ का History का चैप्टर टू है। ऑलरेडी मैंने क्वेश्चन चैप्टर टू का क्वेश्चन नंबर वन और टू मैंने बना करके प्लेलिस्ट में डाल दिया है। यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो जा कर के प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को चैप्टर वन और चैप्टर टू का लिंक मिल जाएगा, वीडियो लिंक मिल जाएगा, ठीक है, जिससे आप लोगों को किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन ना हो। दोस्तों, मैंने History का जो है चैप्टर वन कंप्लीट कर दिया है, यदि आप लोग नहीं देखें तो जाकर देख लीजिएगा। और चैप्टर टू का भी क्वेश्चन नंबर वन और टू मैंने कंप्लीट कर दिया है बहुत ही शानदार तरीका से। जो मैं वो क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कशन करता हूं जो आपके आने वाले एग्ज़ाम में पूछा जाएगा और बहुत पहले ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यह एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है अक्टूबर क्रांति क्या है, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, वी वी आई क्वेश्चन है दोस्तों दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कशन करने वाला हूं, सर्वहारा वर्ग किसे कहते हैं। ये दोनों क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपके बोर्ड एग्जाम में। तो चलिए इसे शानदार तरीका से शुरुआत करते हैं दोस्तों। देखिए, इसका मैं पहला आंसर आपको दिखाता हूं, अक्टूबर क्रांति क्या है। तो इसका आंसर हो जाएगा सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह। यानी ये भी आपको पूछा जा सकता है दोस्तों कि अक्टूबर क्रांति कब हुआ, ये ईस्वी आपको पूछा जा सकता है। तो आप लोग कहेंगे सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी को बाल सेविकों ने करेंसी सरकार का तख्ता पलट दिया। किसने? बाल सेविकी ने। कब पलट दिया? सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी को। किसका तख्ता पलट दिया? तो करेंसी की सरकार का। किसका? करेंसी की सरकार का तख्ता पलट दिया और रूस पर अधिकार जमा लिया। और रूस पर अधिकार भी जमा लिया, मतलब अब वो जो कहेगा रूस वही करेगा, ऐसा अधिकार जमा लिया। लेकिन दोस्तों वह तो नवंबर महीना था, यानी कि थी तो वह नवंबर क्रांति। वह क्रांति कैसा था? नवंबर क्रांति था, किंतु रूसी कैलेंडर के अनुसार यह अक्टूबर था। रूसी कैलेंडर के अनुसार, नहीं तो नवंबर ही था, लेकिन रूसी कैलेंडर के अनुसार अक्टूबर था, एक महीना पीछे चल रहा था, जिस कारण इसे अक्टूबर क्रांति कहा गया, यानी इसलिए इसको अक्टूबर क्रांति कहा गया। अब मैं आप लोगों को समझाता हूँ, समझिए, बिल्कुल याद हो जाएगा, मेरी बातों को समझिए दोस्तों। अक्टूबर क्रांति किसे कहते हैं, यानी कि क्या है? तो बाल सेविके ने बाल सेविकों ने करेंसी सरकार का तख्ता पलट दिया था सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी को। आप लोगों को ऐसे याद करना है, ये है आपका ट्रिक, ठीक है। ट्रिक मैं बताता हूँ। बाल सेविकों ने करेंसी सरकार का तख्ता पलट दिया था सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी को, जिसमें वह रूस पर अधिकार भी जमा लिया।
रूसी कैलेंडर के अनुसार जो है वह अक्टूबर था, लेकिन वह महीना महीना यानी कि मंथ दरअसल नवंबर था। लेकिन रूसी कैलेंडर के अनुसार दोस्तों वह महीना जो है वह क्या था, अक्टूबर था, जिस कारण इसे ही अक्टूबर क्रांति कहा जाने लगा। उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, सर्वहारा वर्ग किसे कहते हैं। बहुत ही शानदार तरीका है, मात्र पाँच सेकंड में आपको यह याद हो जाएगा। कहता है समाज का वैसा वर्ग जिसमें किसान, मजदूर, फुटपाथी दुकानदार एवं गरीब आम लोग जिनके पास अपना कहने के लिए कोई वस्तु नहीं होती है, उसे सर्वहारा वर्ग कहते हैं। यानी कि जो बहुत ही गरीब मजदूर है दोस्तों, यानी समाज का वैसा वर्ग, वैसा व्यक्ति जिसमें किसान मजदूर हो गया, फुटपाथी दुकानदार हो गया, गरीब लोग हो गया, आम गरीब लोग, जनता जिसे बोलते हैं, उनके पास रहने के लिए ना खाने पीने के लिए कोई दूसरा उसे कहने के लिए कोई नहीं था दोस्तों, ठीक है। जो अगर ना हो तो ऐसे व्यक्ति को हम लोग कहते हैं सर्वहारा वर्ग, जो बहुत ही मजदूर, जो फुटपाथ पर सोता है, जिसको अपना कहने के लिए कोई नहीं है, ना खाने के लिए कोई पूछने वाला है, ना देने वाला है, वह दोस्तों किसान मजदूर फुटपाथी दुकानदार जो है वह आपका सर्वहारा वर्ग कहलाता है। उम्मीद करता हूँ ये दोनों क्वेश्चन आप लोगों को बहुत ही शानदार तरीका से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। और हमारे चैनल पर आप नए सब्सक्राइबर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो स्टूडेंट भी इस वीडियो को देख करके ज़्यादा तैयारी कर सके दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम के लिए और अच्छे मार्क्स ला सके। यदि आप लोग मैथ में नब्बे प्लस मार्क्स लाना चाहते हैं तो दोस्तों हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें बहुत सारा वीडियो है मैथ का, उसको शुरुआत से देखिएगा। कहीं से देखने पर आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि मैं बहुत ही शॉर्टकट ट्रिक बताया हूँ सवाल सॉल्व करने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।